Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब, मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। अभी रात के खाने की मैं तैयारी कर रही हूँ। आज खाने में बनने वाली है मूंग की सब्ज़ी। मूंग को मैंने ना दोपहर से भिगो के रख दिया था और ये देखिए बहुत ही अच्छे से फूल के वो तैयार हो गए हैं। तो इसमें ना जब भी भिगो के रखते हैं ना तो कम वक्त में मूंग अच्छे से पक के तैयार होते हैं। और साथ ही में मैंने आलू भी, भी बॉईल करने के लिए उसमें रख दिए हैं और यहाँ पर लहसुन है ना उसे मुझे छीलना है। मैं है ना लहसुन को छील के रख देती हूँ तो ज़्यादा अच्छा रहता है। कभी भी कोई काम रहेगा ना तो उस वक्त बहुत अच्छे से वो लहसुन हमारे काम में आ जाता है। तो बेटी यहाँ पर काम कर रही है अपना और मैं बाजू में बैठे बैठे लहसुन छील लेती हूँ फटाफट से। तो अभी यहाँ पर लहसुन मैंने छील के कटोरी में ले लिए हैं और बस इसे एक डब्बी में मैं रख दूँगी। जब भी ज़रूरत लगेगी तभी ये लहसुन को मैं इस्तेमाल करूँगी। आज कपड़े धोने में है ना बहुत लेट हो गया था तो अभी कपड़े मैंने धो दिए हैं और अभी इसे मैं ड्रायर करने के लिए रख देती हूँ। तो कभी-कभी है ना मन नहीं लगता है आ, काम करने का, तो फिर इस तरीके से है ना काम लेट हो जाता है। तो अभी कपड़े एक साइड ड्राई हो रहे हैं और मैंने एक जगह पे कुकर भी चढ़ा दिया था। तो यहाँ पर कुकर हमारा ठंडा हो चुका है और अभी मैं खोल के देख लेती हूँ मूंग पके हैं कि नहीं पके हैं। अगर पक चुके हैं तो फिर बस इसकी हमें अभी सब्ज़ी बनाने की तैयारी करनी है। तो मूंग बहुत ही अच्छे से पक के तैयार हो चुके हैं और ये देखिए फूले फूले, लेकिन कुकर है ना गरम था तो मेरा हाथ है ना थोड़ा गरम जल गया, तो मैंने उसे रहने दिया, थोड़ी देर के बाद उसे खोला। और यहाँ पर देखिए मैंने मूंग का पानी है ना एक गिलास में ले लिया है और ये मैं और बच्चे हम लोग पी लेंगे। मूंग का पानी बहुत अच्छा होता है, तो मैंने जितना भी पानी इसमें से निकल रहा था ना वो सारा मैंने ले लिया है और अभी मैं और बच्चे पी लेंगे। और सब्ज़ी बनाने के लिए मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है, तो बच्चों को और हमें ना पहले सूखी सब्ज़ी बहुत पसंद है मूंग की, तो मैं थोड़ी सी सूखी बना लूँगी और फिर रसे वाली बना लूँगी। तो सूखी सब्ज़ी के लिए तेल में राई जीरा डाल दीजिए, उसमें जो लहसुन आपको पसंद है ना तो लहसुन भी डाल सकते हैं, हरी मिर्च डाल सकते हैं। मैं सिर्फ लहसुन से छौंक लगा दी हूँ। तो अभी लहसुन डाल दिया है, हींग पाउडर हल्दी पाउडर डाल के फिर इसके अंदर हमें मूंग डाल देना है और नमक और थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर और इन सबको डाल के अच्छे से मिला देना है। और बस हमारी बढ़िया वाली मूंग की सूखी सब्ज़ी तैयार है। और ये सब्ज़ी है ना मेरे बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद है, मुझे तो है ही, लेकिन बच्चे भी बहुत ही ये चाव से खाते हैं। जब भी मैं मूंग उबालती हूँ ना तो ये सब्ज़ी हमारे घर में ज़रूर से बनती है। बाकी कोई सब्ज़ी बनाओ ना बनाओ, लेकिन मूंग की सूखी सब्ज़ी ज़रूर से बनाइए। तो ये देखिए हमारे खिले खिले मूंग की सब्ज़ी अभी तैयार हो चुकी है।
और अभी इसी कढ़ाई में मैं रस्से वाली मूंग की सब्ज़ी बनाने जा रही हूँ। लेकिन हुआ यूँ कि एक ऐसा प्रॉब्लम आ गया, ऐसी बात हो गई ना कि फिर मैं आगे का वीडियो नहीं बना पाई और ये अभी नेक्स्ट डे की क्लिप है। तो जो सामान मैं अभी बीच में डीमार्ट से लेके आई थी ना तो वो सामान थोड़ा पैकिंग में था मतलब बॉटलों में थोड़ा थोड़ा था सामान तो वो अभी मैंने खाली कर दिया है। और ये अभी जो सामान लाए थे ना, वो अभी मैं भर रही हूँ। और ये एक दो बॉटल है जो मुझे नई निकाल देनी थी, रख देनी थी, वही सारा सुबह का काम मैं अभी लेके बैठी हूँ और उसके बाद फिर मैं खाना बनाने की तैयारी करूँगी। आज कल रात को भी ऐसा हुआ था कि मूड मेरा नहीं था, इसीलिए आज सुबह मैंने वीडियो तो कंटिन्यू कर दिया है, लेकिन थोड़ा सा है ना जब भी आप अपसेट हो जाते हो ना तो उस वक्त फिर सारे काम करने में आपको मज़ा नहीं आता है। तो अभी यहाँ पर मैंने जो बॉटलें भरनी थी वो भर दी है और आज मुझे खाने में ना पोहा खाने का मन था तो जिसके लिए मैंने तेल गरम कर दिया है, उसमें जीरा, राई आपको जो पसंद है वो डाल दीजिए, हरी मिर्च डाल दी है, हल्दी पाउडर डाल दिया है। वैसे तो पोहा हर किसी के घर में बनता है, लेकिन मुझे ना थोड़ा अलग तरीके का पोहा पसंद है। तो अभी मैं इसके अंदर आलू डाल दूँगी और आलू को है ना मैं थोड़ी देर के लिए पकने दूँगी ताकि वो थोड़े से पक जाए और थोड़े गुलाबी गुलाबी से हो जाए और इस तरीके से आलू जब भी हम पकाते हैं ना तो उसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो अभी पोहा मैंने भिगो के रख दिया था साइड में, उसमें कड़ी पत्ता डाल दिया और ये पोहा भीग के तैयार है तो आलू के अंदर मैं डाल के इसे बहुत ही अच्छे से मैं मिला दूँगी। और अभी इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद इसके अंदर टेस्ट के हिसाब से हमें अभी नमक डालना है, क्योंकि हरी मिर्च तो हमने डाल ही दी है तो अभी इसके अंदर हम नमक डाल देंगे और इसे अच्छे से मिला देंगे। और उसके बाद ऊपर से मैं ये मूंग की सूखी वाली सब्ज़ी डालूँगी। मुझे है ना मूंग वाले पोहे बहुत ज़्यादा पसंद है तो हमारे ये देखिए बढ़िया से मूंग वाले पोहे तैयार है। और नींबू आपको जब भी खाना है उस वक्त डालिए और इसे एंजॉय कीजिए। चीनी भी ज़रूरी है तो आप डाल दीजिए, आपकी मर्ज़ी आपको किस तरीके से पोहे पसंद है। मुझे पोहे बस इसी तरीके से पसंद है तो ये मूंग वाले पोहे आप ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, बहुत बढ़िया है। और बच्चों के लिए मैंने रस्से वाले मूंग की सब्ज़ी फिर से गर्म कर दी थी तो एक बार छौंक लगाने के बाद तो उनकी भी सब्ज़ी तैयार है। और ये देखिए हमारे खिले खिले मूंग वाले पोहे। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो को मैं यहीं पर ही पूरा करती हूँ। अगर वीडियो अच्छा लगा है ना तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। और हाँ, मेरी चैनल को अगर आप पहली बार देख रहे हो ना तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। फिर से मिलती हूँ ऐसे एक नए वीडियो में, तब तक के लिए अपना रखिए ढेर सारा ख्याल। Bye bye.